Hi guys, welcome to our channel Pentamedia Technologies. मैं आपका होस्ट और डिजिटल दोस्त दानिश लेके आ गए एक ब्रांड न्यू video, एक और नई video. और इस video का जो कंटेंट है, जो टॉपिक है, वो ये है कि अगर आपने नई वेबसाइट बनाई है तो उस पर कैसे लाया जाए नया TRAFFIC, यानी कि जो एक बेसिक प्रॉब्लम है हर नए ब्लॉगर के साथ कि नया वेबसाइट बना रहे हैं हर अलग अलग प्लेटफॉर्म से जाके, फॉर एग्जांपल ब्लॉगर पे, वर्डप्रेस पे, बट हो क्या रहा है कि TRAFFIC नहीं आ पा रहा है। और TRAFFIC तो मेन चीज़ है यार, जान है आपकी वेबसाइट की। सो अगर आप TRAFFIC नहीं ला पा रहे तो वो क्या चीज़ है जो आपको करनी है, जो आपको ध्यान में रखनी है ताकि आपका TRAFFIC थोड़ा बहुत बढ़ सके और इनिशियल स्टेज पे जो आपकी वेबसाइट को बूस्ट मिलना चाहिए TRAFFIC से, वो आपकी वेबसाइट को मिल सके। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस video को। सो, इस video को स्टार्ट करने से पहले फ्रेंड्स, मेरा आप लोगों से एक क्वेश्चन है, वो ये है कि आप में से कितने लोग हैं जो अभी एक नई वेबसाइट पे काम कर रहे हैं या अभी सोच रहे हैं आने वाले टाइम में एक नई फ्री वेबसाइट बनाने के लिए। जो भी फ्री वेबसाइट आप बनाना चाहते हैं तो ये आई आइकन प्लीज़ ज़रूर दबाइएगा, क्योंकि इस आई आइकन पे आपको तीन स्टेप्स में हमने सिखाया हुआ है कि कैसे आप अपनी वेबसाइट WordPress dot com पे फ्री ऑफ कॉस्ट सेटअप कर सकते हैं। और अगर आप सीखना चाहते हैं और आप अपने क्लाइंट्स के लिए या आप अपने अपने खुद के लिए फ्री वेबसाइट सेटअप करना चाहते हैं तो वो आप ये ईजी वीडियोस देख करके समझ सकते हैं तीन स्टेप में। और जो लोग भी आप चैलेंजेस फेस कर रहे हैं रिगार्डिंग टू this, आप प्लीज़ कॉमेंट सेक्शन को यूटिलाइज करिए, कॉमेंट करके हमें बताइए कि क्या वो प्रॉब्लम्स हैं जो जिसको आप फेस कर रहे हैं। सो, चलिए इस video को स्टार्ट करते हैं। और जैसे कि हर video को हम लोगों ने कुछ पॉइंट्स में ब्रेक कर दिया कर दिया होता है ताकि आपके लिए थोड़ा ईजी हो जाए। इस video को भी हमने चार पॉइंट्स में ब्रेक करा है। और इसका पहला पॉइंट है कि आप जरा ध्यान रखिए अपने कॉम्पिटिटर्स का, लेवरेज your Competitors' Content, यानी कि आपके कंटेंट, आपका जो कंटेंट है, जिस टाइप का कंटेंट आप क्रिएट करना चाह रहे हैं, देखिए इंटरनेट बहुत बड़ा है और इतने बड़े इंटरनेट पे आप कुछ चीज़ सोच रहे हैं, ऑलरेडी उसके ऊपर सौ से ज़्यादा कंटेंट अवेलेबल होगा अगर वो चीज़ वाइडली टॉक्ड अबाउट टॉपिक है तो। तो आपको सिर्फ ये चीज़ करनी है कि आपको ये चीज़ ध्यान देना है कि जितने लोग हैं जिन्होंने ऑलरेडी आपके टॉपिक के ऊपर, आपकी नीश के ऊपर ऑलरेडी कंटेंट बना रखा है, देखिए उन्होंने क्या किया हुआ है, किस तरीके से कंटेंट को डिस्ट्रीब्यूट करा हुआ है, किन टॉपिक्स को कहाँ पे लिया हुआ है, टॉपिक का अरेंजमेंट किस तरीके से किया हुआ है, क्या क्वेश्चन पुटअप किए हुए हैं, क्या सोल्यूशन दिए हुए हैं, किस तरीके से कंक्लूजन बॉडी को आ, उन्होंने टाइप इन किया हुआ है, उन चीज़ों से थोड़ा सा अडेप्ट करने की कोशिश करिए। वहां से आप थोड़ा सा आइडिया लेने की कोशिश करिए कि लोग किस इस तरीके के कंटेंट को पसंद कर रहे हैं, तो क्यों ना आप भी अपने कंटेंट को उसी तरीके से जमाएं और वहीं से सॉल्यूशंस पिक करने की कोशिश करिए। देखिए ये एक तरीके से चोरी हुई, बट इसको आप स्मार्टली भी कर सकते हैं। मैं ये नहीं बोल रहा हूं कि आपको डिट्टो कॉपी और पेस्ट करना है, बट आप क्या कर सकते हैं, थोड़ा सा ग्राइंड कर सकते हैं अपने आप को इस कंटेंट के लिए। और ज़रूरी नहीं है आपको एज it is रखना है। देखिए एक इंग्लिश के सेंटेंस को कहने के दस तरीके होते हैं ग्रामेटिकली, तो आप उस ग्रामर का यूज यूज कर सकते हैं और ग्रामर का यूज करके आप जो है अपने कंटेंट को सही कर सकते हैं। तो पहला मेरा जो पॉइंट है वो है leverage your Competitors' Content. Second जो पॉइंट है दोस्तों वो ये है कि हर एक नई वेबसाइट पे एक इनिशियल प्रॉब्लम आती है, वो ये कि हम लोग जो है कंटेंट को बहुत जल्दी जल्दी नहीं डाल पाते, क्योंकि हम सोचते हैं क्यों ना हर पीस ऑफ कंटेंट को एकदम परफेक्ट बनाया जाए, एकदम अच्छे से बनाया जाए। बनाइए दोस्तों, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, बट आपको टाइम लिमिट का भी ध्यान रखना पड़ेगा। देखिए हर एक नई वेबसाइट बहुत जल्दी पॉप कर जाती है गूगल सर्च के ऊपर, गूगल इंडेक्सिंग के ऊपर, पर वो जल्दी तेजी से तभी बढ़ेगी जब उस वेबसाइट को या गूगल को जो है बहुत जल्दी जल्दी तेजी से कंटेंट मिलेगा। तो मेरी सजेशन सेकंड आपको ये है कि ट्वाइस टू थ्राइस आप पोस्ट डालने की कोशिश करिए अपने नए ब्लॉग के ऊपर। कम से कम दो या तीन बार आप हफ्ते के अंदर पोस्ट डालिए। उससे होगा क्या, जो गूगल बॉट की फ्रिक्वेंसी आपकी वेबसाइट पर आने की वो बहुत बढ़ेगी, बार बार आएगा, उसको नया पीस ऑफ कंटेंट मिलता जाएगा। और देखिए गूगल जो है वो एक कंटेंट हंग्री सर्च इंजन है, उसको आप जितना कंटेंट देंगे वो उतना लेवरेज देगा आपकी वेबसाइट को, उतना पसंद करेगा आपकी वेबसाइट को। सो सेकंड पॉइंट जो मेरा है वो ये है कि आप अच्छा पीस ऑफ कंटेंट दो से तीन बार हफ्ते में डालिए, कम से कम। ज़्यादा आप छः भी डाल सकते हैं, दस भी डाल सकते हैं, जितना डालेंगे उतना अच्छा है। पर देखिए गूगल भी, गूगल को एक इंसान समझने की कोशिश करिए। अगर आप हफ्ते में दस कंटेंट डालेंगे तो देखिए गूगल समझेगा ये वेल रिसर्च नहीं है, क्योंकि हर अच्छे पीस ऑफ कंटेंट के लिए टाइम लगता है रिसर्च करने में। तो दो से तीन चार पीस ऑफ कंटेंट अगर आप हफ्ते में डाल रहे हैं वो गूगल के लिए रिसर्च कंटेंट की तरह काम करेंगे और गूगल उन कंटेंट को पसंद करेगा। कोशिश करिए हज़ार से बारह सौ पंद्रह सौ वर्ड्स का आपका कंटेंट हो जिसके अंदर आपने अच्छे से इन डिटेल जिस भी चीज़ को आपने समझा रखा है और आपके कॉम्पिटिटर ने नहीं समझा रखा है उसको आप इन डेप्थ समझा रहे हैं, ताकि आपका यूजर जब आपकी वेबसाइट पर आ रहा है, आपका TRAFFIC जब आपकी वेबसाइट पर आ रहा है तो उस कंटेंट को पसंद कर रहा है, आपका ड्वेल टाइम बढ़ा रहा है और इवेंचुअली आपका जो एसईओ वो भी अच्छा हो रहा है, TRAFFIC भी बढ़ता जा रहा है साथ के साथ। तो सेकंड पीस ऑफ कंटेंट कोशिश करिए दो से तीन बार एक हफ्ते में कंटेंट पोस्ट करने की। थर्ड पॉइंट जो इस video का है जो लेवरेज करेगा आपकी वेबसाइट पे TRAFFIC लाने के लिए वो है Email Marketing. Email Marketing दोस्तों Digital Marketing का एक अंडरडॉग है। अंडरडॉग क्यों कहा जाता है? क्योंकि बहुत कम टाइम काम करता है अच्छे से, पर जब काम करता है दोस्तों तो बहुत अच्छे से काम करता है और बहुत अच्छे रिजल्ट्स निकाल करके देता है। And I will suggest for any blog website जिस पे आप आर्टिकल्स डेली बेसिस पे अपलोड कर रहे हैं, पोस्ट कर रहे हैं, उसके लिए आपको Email Marketing करना बहुत असेंशियल है। उसके लिए दोस्तों आपको क्या करना पड़ेगा, आप लेवरेज लीजिए जितने भी लोग आपके पास आपके कंटेंट को पढ़ने के लिए आ रहे हैं, आप उनसे उनका ईमेल साइन अप करवाने के लिए बोलिए, आप अपने न्यूज़ लेटर से उनको साइन अप करवाने के लिए बोलिए, ताकि होगा क्या, अगर उनको आपके कंटेंट में दिलचस्पी, मज़ा आ रहा है, पढ़ने में अच्छा लग रहा है, तो वो आपके कंटेंट के लिए फ्यूचर में आने वाले कंटेंट के लिए, जैसे आपको याद होगा यूट्यूब पे भी सारे यूट्यूबर्स मोस्टली बोलते हैं सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन दबाइए, वैसे ही वेबसाइट के लिए एक फ्यूचरिस्टिक इन्वॉल्वमेंट होता है जहाँ पे यूजर का आप ईमेल जो है वो कैप्चर कर रहे हैं और जैसे ही आप next piece of content live कर रहे हैं आप साथ के साथ उनको एक ईमेल भी शूट कर रहे हैं। इसके लिए एक बहुत अच्छा Email Marketing टूल मैं आपको सजेस्ट करूंगा जिसका नाम है Mailchimp. वो एक बहुत ही फ्री और बहुत ही अच्छा Email Marketing टूल है जिसके थ्रू आप Email Marketing ऑटोमेशन क्रिएट कर सकते हैं फॉर योर ब्लॉग्स, जिसके थ्रू आप काफ़ी ज़्यादा काफ़ी अच्छा TRAFFIC आप अपनी वेबसाइट पे जनरेट कर सकते हैं। बट मेक श्योर कि आप परचेज ईमेल्स पे काम नहीं कर रहे हैं, आपने वो जो ईमेल की लिस्ट है वो स्क्रैच से खुद की वेबसाइट से क्रिएट की हुई है, क्योंकि परचेज ईमेल लिस्ट खुद की बनाई गई लिस्ट में बहुत डिफरेंस होता है। परचेज की गई लिस्ट कभी भी आपके पीस ऑफ कंटेंट में इंटरेस्ट नहीं दिखाएगी, क्योंकि उन्होंने कभी भी आपके बिजनेस या आपके ब्रांड या आपके जो भी आपने ब्लॉग लिखा है उससे कभी इंटरेक्शन नहीं किया है, तो वो शायद इंटरेस्ट नहीं दिखाएंगे जितना वो लोग जो ऑलरेडी एक बार इंटरेक्शन कर चुके हैं। कोशिश करिए ईमेल्स कैप्चर करने की, Email Marketing करने की, एंड then जब भी आप ब्लॉग लाइव कर रहे हैं तो उसको लेवरेज करिए Email Marketing से, ताकि आपको और TRAFFIC जनरेट हो पाए। तो थर्ड पॉइंट ऑफ एडवाइस वो ये है कि आप Email Marketing के लिए ईमेल्स कैप्चर करिए।
चौथा पॉइंट दोस्तों जो आपके लिए एडवाइस मेरी रहेगी वो ये रहेगी कि प्लीज़ आप अपनी वेबसाइट के लिए Push Notifications को अनेबल करिए। Push Notifications बहुत नई चीज़ नहीं है, पर बहुत कम लोग उसको यूटिलाइज कर रहे हैं, उसका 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 बेनिफिट ले पा रहे हैं। तो Push Notifications दोस्तों होता क्या है, आप लोग अगर एंड्रॉइड या आईओएस फोन्स यूज़ कर रहे होंगे, व्हाट्सएप का कभी अगर आपको मैसेज आता है तो आपने ध्यान दिया होगा ऊपर नोटिफिकेशन पैनल में एक, एक मैसेज आपको पॉप करता है कि व्हाट्सएप पे एक नया मैसेज आया है। सेम वेज जब आपकी वेबसाइट के लिए भी अगर कोई Push Notification अनेबल करता है तो जैसे ही आप कोई नया पीस ऑफ कॉन्टेंट डालेंगे या Push Notification के थ्रू कुछ भी बूस्ट करने की कोशिश करेंगे, पुश करने की कोशिश करेंगे, तो जितने भी लोग उस वक्त आपके सब्सक्राइबर्स इंटरनेट से कनेक्टेड है और उन्होंने आपके Push Notification को अनेबल किया हुआ है, उनको एक हिंट जाएगा, एक डेस्कटॉप पे पॉपअप जाएगा कि X Y Z website has posted this particular news of content, piece of content. तो आप प्लीज जाइए, विजिट करिए, देखिए इस कंटेंट को, और अगर आपको अच्छा लगे तो प्लीज दूसरे भी कंटेंट को देखिए। तो Push Notification अनेबल करवाना देखिए ईजी टास्क नहीं है, it's really a tough task, क्योंकि हर कोई ऐसा नहीं आएगा आपकी वेबसाइट पे और Push Notification अनेबल करके चले जाएगा। But what then you can give to them, back back to them, यानी कि आप उनको फ्री ऑफ कॉस्ट क्या दे रहे हैं, क्या आपका कंटेंट जो है बहुत अच्छा इन डिटेल इन डेप्थ अच्छे से आपने उसको एनालाइज करके लिखा हुआ है, क्या ये उनकी बिजनेस में मदद कर रहा है। तो यही छोटी छोटी चीजें आगे चल करके आपके लिए मदद करेगी और ज्यादा Traffic खींचने के लिए। इसके अंदर मैं आपको लोगों को दो ऐसे टूल्स को बताऊंगा जो आपके लिए Push Notification अनेबल करने का काम करेंगे। वो जो दो टूल्स हैं वो है pushcrew.com and subscribers.com। तो इन दो SaaS एप्लीकेशंस का आप यूटिलाइजेशन कर सकते हैं अपनी वेबसाइट पे Push Notification अनेबल करने के लिए। और Push Notification अनेबल करने के बाद you'll you'll see a little spike in your traffic, अच्छा आपको हाइक देखने के लिए मिलेगा, काफी लोग एंगेज करेंगे आपके कंटेंट के साथ, और ये बिल्कुल एक एंड्रॉइड फोन के नोटिफिकेशन पैनल की तरह काम करता है, तो इसका लेवरेज लेना बिल्कुल मत भूलिए। So fourth point, please enable push notifications on your website. So ये चार पॉइंट्स दोस्तों अगर आप अपनी वेबसाइट के, के लिए अनेबल करते हैं, कोशिश करते हैं इन पे वर्कआउट करने के लिए, देखिए मैं नहीं बोल रहा हूँ रिजल्ट तुरंत आना स्टार्ट हो जाएंगे, नेक्स्ट डे से आपको सब कुछ बहुत अच्छा खासा Traffic आना स्टार्ट हो जाएगा। It will take time because ये सब ऑर्गेनिक प्रोसेसेस है और ऑर्गेनिक प्रोसेस आपको भी पता है दोस्तों टाइम लगाते हैं। तो मेक श्योर आप इनको रिपीटेडली बार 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 कर रहे हैं। प्लीज डोंट गिव अप। ऐसा नहीं है कि रिजल्ट नहीं आ रहे सात दिन के अंदर तो बेकार चीज़ है, ये रिजल्ट जरूर देगा, बट आपको you have to make sure कि आप इस पर टाइम इन्वेस्ट कर रहे हैं, अच्छा खासा टाइम इन्वेस्ट कर रहे हैं, क्योंकि आजकल वैसे ही ऑर्गेनिक, ऑर्गेनिकली Traffic लाना बहुत टफ हो गया है, काफ़ी ज़्यादा कंपटीशन जो है वो गूगल के ऊपर हो चुका है। तो आपकी वेबसाइट को जो Traffic चाहिए वो लाने के लिए आपको दुगुनी नहीं तिगुनी चौगुनी मेहनत करनी पड़ेगी। तो मेक श्योर आप उतना मेहनत कर रहे हैं, उतना एफर्ट्स प्लीज़ अपनी वेबसाइट के लिए डालिए ताकि आपको वो नेसेसरी Traffic मिल पाए। आई होप आपको हमारी ये video अच्छी लगी होगी, और अगर अच्छी लगी तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए जिन्होंने अभी तक नहीं करा है। बेल आइकन दबाना मत भूलिएगा गाइस, क्योंकि बेल आइकन को प्रेस करना बहुत ज़रूरी है। और मेक श्योर के आपको अगर कोई प्रॉब्लम फेस कर रहे हैं तो कमेंट सेक्शन में आप कमेंट करके हमको ज़रूर बताइएगा। मीनवाइल जैसा मैंने आपसे पिछली video में भी कहा था, हम एक बहुत इंटरेस्टिंग न्यूज़ आप लोगों के लिए लेकर के आने वाले हैं। आने वाली वीडियोस में प्लीज़ हमारे साथ बने रहिए ताकि वो न्यूज़ का आप भी पार्ट बन पाएँ, क्योंकि वो न्यूज़ आप लोगों के लिए आपके फेवर में है। बहुत अच्छी एंगेजिंग न्यूज़ हम हम लोग आप लोगों के लिए लेकर के आने वाले हैं। So thank you for watching this video, have a great day.